नमस्ते दोस्तों, कुकिंग विद रेनू में आपका स्वागत है आज की मेरी रेसिपी है अवधी कटहल कबाब बनाने की ये कबाब बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में इनको बनाना भी बहुत आसान है और इनको यहाँ पर मैंने टोमेटो सॉस के साथ लिया है आप हरी चटनी के साथ भी ले सकते हैं जादा समयना आपका खराब करते हुए चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखते हैं अब दी कटहल कबाब कैसे बनाते हैं कटहल के कबाब बनाने के लिए यहाँ पर मैंने यह आधा किलो यानी हाफ केजी कटहल लिया था इसको छील के मैंने इस तरह से पीसिज में कर लिया है और इसके बीज भी मैंने अच्छे से छील लिये हैं तो यह कटहल हमारा तयार है यहाँ पर हमने एक प्रेसर कोकर ले लिया है इन कटहल के पीसिज को हम इस प्रेसर कोकर में डाल देंगे काटने के बाद हमने इनको धो लिया है अच्छे से अब हम इसमें एड कर देंगे आधा कप पानी ये देखिए पानी बहुत ज़्यादा इसमें एड़ नहीं करना है आप देख सकते हैं कि मैं कितना एड़ कर रही हूँ पानी एड़ करने के बाद अब हम इसका ढखकन लगा के इसको गैस पर रख देंगे प्रेसर कुकर को हमने ढखकन लगा के गैस पर रख दिया है गैस की फ्लेम ओन कर दिये है और हाई फ्लेम पा इसमें चार से पांस सीटी आने देते हैं पांस सीटी आ गई है तो अब हम गैस की फ्लेम आफ कर देते हैं और प्रेसर कुकर को हम ठिंडा होने देते हैं प्रेसर कोकर ठंडा हो गया है और हम चेक कर लेंगे यह देखिए कटहल अच्छे से यह पक गया है यानि यह देखिए अब कबाब बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की आवशकता होगी यह हम देख लेते हैं यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज के प्याज लिये थे इनको बारीक कट कर लिया है दो से तीन चम्मच यहाँ पर मैंने फ्रेश पुदीना पत्ती लिया है इसको भी मैंने धोके बारीक कट कर लिया है एक चम्मच हम लेंगे सौफ पाउडर इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है 3-4 चम्मच हम लेंगे हरा धनिया बारीक कट किया हुआ इसको भी मैंने धोके बारीक कट किया है 3-4 चम्मच हम लेंगे हरी मिर्च मिर्च का अमाउंट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कमिया जादा रख सकते हैं 7-8 लहसुन की कली अगर आप लहसुन उप्याज यूज नहीं करते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा अद्रक का टुकडा लिया था इसको इस तरह से मैंने पीसिज में कट कर लिया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर नमक हम लेंगे स्वादंसार एक चम्मच आमचूर पाउडर यानि ड्राए मैंगो पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर मैंने भुना हुआ जीरा लिया है एक चम्मच ही हम गरम मसाला यूज करेंगे और यहाँ पर हम क्वाटर कप लेंगे बेसन यानि तीन चौथा ही कप हम बेसन का यूज करेंगे एक मिक्सी जाल ले लिया है इसमें हम डाल देंगे उबला हुआ कटहल फात्मी हम इसमें डाल देंगे लेंसुन की कली अदरक और इनको हम पीस लेते हैं यानि इसको हम क्रश कर लेंगे ये देखिए कटहल को हमने पीस लिया है आप देख सकते हैं कि लेसुन, कटहल और अदरक ये इस तरह से हो गए हैं तो इनको हम एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफर कर लेते हैं कटहल को हमने एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफर कर लिया है अब हम इसमें एड़ कर देंगे सौफ पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, आम चूर पाउडर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ पुदीना, बारीक कटा हुआ धनिया, बारीक कटा हुआ प्याज, एक छोटी चम्मच, गरम मसाला, नमक स्वादानुसार, सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, सारी चीजों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब हम इसमें लास्ट में एड कर देंगे बेसन, और बेसन को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, सारी चीजों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और हम इस तरह से देखेंगे कि मिक्षर ये देखिए बाइंड हो रहा है अगर ये आपका मिक्षर बहुत जादा लूज हो तो आप इसमें एक दो चम्मच बेसन और एड़ कर ले तो सबसे पहले हम हाथों को अच्छे से धो लेते हैं हाथों को हमने एक बार और धोके पोँचके हाथों में हमने थोड़ा सा ओइल लगा लिया है हाथों को चिकना कर लिया है तो अब हम इसके कबाब बनाएंगे इस तरह से हम mixture को लेंगे आप कवाब का size कुछ भी रख सकते हैं थोड़ा सा छोटा या बड़ा पहले हम इसको इस तरह से गोल कर लेंगे गोल करने के बाद हलका सा हम इसको दबा देंगे यह देखिए और इसकी किनारी हम एक जैसी कर लेंगे इस तरह से भुमाते हैं यह देखिए इस तरह से करते हुए हमने इसको कवाब का shape दे दिया है तो इसको हम plate में रख लेंगे और इसी तरह से हम अपने सारे कवाब बना के तयार कर लेते हैं हमने सारे कवाब बना के ready कर लिए चलिए इनको fry कर लेते हैं गैस पे हमने एक पैन पहले से रख दिया था उसमें ओइल डाल दिया था ओइल अच्छे से गरम हो गया है तो जो हमने कबाब बना के तयार किये थे उन कबाब को हम इस पैन में डाल देंगे एक बार में बहुत जादा नहीं हम डालेंगे जितने आसानी से आ जाएंगे उतने fry किया है आप देख सकते हैं कि इनका color कितना अच्छा आया है और मैंने इनको medium flame पर fry किया है ये देखिए तो अच्छे से ये fry हो गई है हाई flame पर आपको बिल्कुल भी फ्राइ नहीं करने हैं नहीं तो अंदर तक अच्छे से फ्राइ नहीं होंगे तो आप गैस की फ्लेम मीडियम रखें तो एक दम बढ़िया कबाब आपके बन के तयार होंगे तो एक प्लेट में नैपकिन पेपर लगा के हम इन कबाब को निकाल लेंगे यह देखिए कितने बढ़िया कबाब बने हैं तो इसी तरह से हम बाकी बचे हुए कबाब भी पैन में डाल के फ्राइ कर लेते हैं एक बार ओयल अच्छा गरम हो जाएगा तो जैसे ही कबाब हम पैन में डालेंगे तो गैस की फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे और अलटते अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू बाई बाई